बंटी कबूतर और टूनी चिड़िया अपने घर की तरफ़ जा रहे होते हैं। तभी उन्हें रास्ते में एक बूढ़ी चिड़िया दिखती है, जिसे देखकर उन दोनों को उस पर बहुत तरस आ जाता है। वो दोनों उसे एक एक केला देते हैं। केला खाकर बूढ़ी चिड़िया बहुत खुश होती है और बोलती है, मेरे प्यारे बच्चों, भगवान तुम्हारा भला करे। इस बूढ़ी औरत के पास बस ये सोने की चैन और टमाटर के कुछ बीज हैं। ये तुम दोनों आपस में बांट लो। मेरे पास तो जीने के चंद ही दिन बचे हैं, मैं इनका क्या करूँगी? बंटी कबूतर बहुत चालाक था, उसने फटाफट सोने की चेन ले ली। टूनी चिड़िया ने बिना कुछ बोले टमाटर के बीज ले लिए।
हाँ हाँ देखा टूनी चिड़िया, इसे कहते हैं चालाकी। मैंने कैसे फटाक से सोने की चैन ले ली और तुझे लेने पड़े टमाटर के बीज। अब मैं तो इसको बेच के आईफोन लूँगा।
टूनी चिड़िया बंटी कबूतर की बातों पर ध्यान ना देते हुए टमाटर के बीज लेके उन्हें गाड़ देती है और आराम करती है। एक महीने में टमाटर के पेड़ बड़े हो जाते हैं और उसमें बहुत ज़्यादा टमाटर आते हैं। टूनी चिड़िया अपने टमाटरों के पेड़ का बहुत ध्यान रखती है। बंटी कबूतर ने सोने की चेन बेच के आईफोन ले लिया और दिन भर आईफोन में वीडियो देखता और बनाता। एक दिन टूनी चिड़िया अपने टमाटर के पेड़ में पानी दे रही होती है। तभी वहाँ से एक सब्ज़ी वाला निकलता है और टूनी चिड़िया के टमाटर के पेड़ देख के वहीं पे रुक जाता है और बोलता है,
ए टूनी चिड़िया, तुम्हारे पास इतने सारे टमाटर, अरे क्या मुझे तुम ये टमाटर बेचोगी? क्योंकि टमाटर के भाव तो सोने से भी बढ़कर चल रहे हैं आजकल।
टूनी चिड़िया की बात सुनकर खुश हो जाती है और बोलती है,
हाँ हाँ भैया, आप टमाटर ले लो, इतने सारे टमाटर का मैं क्या करूँगी?
दुकानदार ये बात सुन के खुश हो जाता है और टूनी चिड़िया से सारे के सारे टमाटर खरीद लेता है। तभी तो कहते हैं दोस्तों, मेहनत का फल हमेशा अच्छा ही होता है, जैसे टूनी चिड़िया को मिला टमाटर बेच के।